लो फ्रेंट्स कैसा सब लोग तो फ्रेंट्स आज की उडियो के अंदर हम करने वाले एक बड़ा ही मैत्पून और एक हाड मोक टेस्ट आप लोगों के लिए देखें मैंने आप लोगों के लिए एक CDP की मामेरथन क्लास दीती 10 गंटे की करीब वो मामेरथन क्लास है अगर ज बच्चों लेडी तैयारी कर रहें तो उनको कई दिन लग गए होंगे उस मामेरथन को कुम्प्लीट करने के लिए ठीक है लेकिन आप लोग उसको यहापर जाके देख लेना अब आप लोग ने जब मामेरथन क्लास देख लियोगी CDP के बारे में आपको सभी कुछ पता च सकता है ठीक हाला कि मैंने दो-चार कोशन मोडरेट लिए बट एग्जैमनर के अगर मन माया हाड पेपर लेना है तो इस परकार का आपको देखने को मिलेगा तो चलिए बहुत कर लेते हैं आप लोग यहापर मेरी मेहनत को साबित करते हो या फिर एग्जैमनर के हाड पेप के अंदर आपको पता लग जाएगा ठीक है तो आज आपके लिए एक बड़ा ही मैच्पून ये मोग टेस्ट होने वाला है जो हाड मोग टेस्ट आप लोग के लिए या पर होने वाला है ठीक है और साथ में आप लोग मैंने का CDP की महा मैराथन क्लास को देख लेना उस पर लग बग आपके उसको 30,00,00,00 लोगों ने उसको देख लिया है मतलब जितने फोर्म आपके CT8 के अंदर भरे जाते हैं लग बग सभी बच्चने उस मैराथन क्लास को अपना देख लिया होगा तो आप लोग उसको देख लेना इसके बाहर आपको CDP पढ़ने की जरोत नही क्योंकि उसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा चाय प्लेलिस्ट के अंदर जाके देख लेना वहना यूटूब पर सर्च माल लेना CDP महामेराथन बाई सचिन सर क्योंकि कही सारी मेराथन मैंने दिये अभी लेटेस्ट वाली देखना जो मैंने लगबग आपकी 10 गं करते हो कुछ भी आप लोग करते हो ठीक है चलिए आपके सामने के करके आपका टेस्ट अब सुरू होता है आंसर अब आप लोगों को देने हैं पोल देदे वही सोरोबिन को और देखते हैं आज कितने स्कॉर आप लोग करोगे इमानदारिस अपना बताना कि अगर आपके स सुरूरात कर लेता है ठीक है जी गुडिमिंग मैं ठीक हूँ आयोप आप लोग सब ठीक होंगे और आज के हाड मोग टेस्ट को देखने के बाद आप ठीक नहीं रहोगे चलिए वह कोशन आपके सामने स्क्रीन पर आगया ठीक है चलो इसकी सुरूरात करते हैं अब डिटे इसको डिस्क्राइब करता है यह केंदर करन का एक रूप है या जो आपके जीन प्याजे है उसने तीन परवर्तिय कारियों की यहापर रूप रेखा त्यार करी यानिकि थ्री माउंटें टास्क इस पर रिलेटीड कोश्चन आपके एक्जाम में पूछा भी जा चुका है सीटैट में कैसा कोश्चन पूछा था यह ओनलाइन सिफ्ट के अंदर कोश्चन आया था कि एक बच्चे को 3D मोडल की उसको आकरती दिखाई और बच्चे से इसको सोचने के लिए कहा गया कि जो तो गई भाड में बच्चा स ये लिए अपने हिसाब से ठीक है यह वाले जैप प्रोच हुज होती है आपकी एको सेंट्रेजन के उतिया कौन मनरं करता है आपके साल इस्क्रीन पर उप्शन है ज़रा देखे वयर आप लोchat पर किससा जा रहे हो बीगी केसाथ जद्धर जारो यह आपकी पहला दूसरा तीसरा देखते हैं यह सेंट्रेसन का एक फोम होता है बिल्कुल ठीक बात है सेंट्रेशन का मतलब होता है जब बच्चा किसी चीज की सिर्फ एक विशेष्था प्रध्यान देता है दूसरी को नेगलेट कर देता है जैसे मैं आपको एक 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 जम्पल बता था माली जे स्पैन का यूज बच्चा सोचता है बस इ यह आपका सेंट्रेशन के अंदर सोचता है जो आपके एहम केंदरवात को दरसाता है बिल्कुल ठीक पहला यह आपका ठीक है दूसरा कहता है यह समझा सकता है कि छोटे बच्चों को कभी-कभी वास्तविक्ता को अपने सिर के अंदर क्या हो रहा है उसको अलग करने में प अपका ठीक है अब यहाँ पर दियावाय की एहम केंदरवात का अध्यन करने की लिए प्याजने यह बिल्कुल आपका ठीरी माउंटेंट टास्क यह नों एक ठीरी माउंटेंट टास्क दिया था ऐसे तीन परकार के उसको माउंटें यान के परवत दिखाई थे और खुद के नजरी से ही सोचता है तो आपका एगो सेंटेज में आता है तो भई तीनों ठीक है आपने क्या लगाया था बीबी यानि बिल्कुल ठीक आपके यहापर बीबी वाला आंचर यहापर सही हो जाएगा अच्छा कोशन लगा लगाना कुछ लेवल का कुशन आपको कि जो आपका एहम केंदरवाद होता है यह आपका एगो सेंटेज में होता है क्या होता है औरना सिंपल से कोशन आते हैं उसको आप लोग इजली कर जाओगे इसमें आपको दिमाग लगा होगा ठीक है चलो भई सुरुवात करते हैं आपके सामने नेक्स्ट कोशन की यह रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला कोश्चन आपको दियाओए कि निमलिकित कथन किस सिक्सेंट स्टैल का संदर्व यहापर दे रहें बतावाई कोंची आप लर्णिंग इस्टाइल टीचिंग इस्टाइल का संदर्व दे रहें सिक्सारति तर्क की बजाए अंतर ज्यान पर भरोसा यहापर करता है ठीक है मलब तरक पर इतना ज्यान नहीं देता है जितना अंतर ज्यान पर भरोसा करता है वे लक्सर निर्दारित करते हैं और किसी उद्देशे को प्राप्त करने के लिए विभिन तरीकों से परियास करने के लिए छेतर में सक्रिय रूप से काम करते अब यहाँ पर बताना है कौन सी learning style की बात है आपकी accommodation style है, assimilating style है, diverging style है या फिर आपकी converging style है तीक है यह जो आपके लोरेंज स्कोल भर गें, उन्होंने model दिया था learning style के उपर तो अलग अलग प्रकारके उन्होंने learning style बताई थी, अप सीटाइट में इतना level नहीं होता लेकि फिर भी मैंने आपके लिए डाल दे क्योंकि converging, diverging, assimilating और accommodating इसके बारे में आपको बता रखा है ठीक है तो बताओ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा किसके साथ आप लोग जा रहे हूँ यह फज़ गया आप लोग आपर ठीक है प्रिवेस नोलीज के साथ नहीं नोलीज को जोड़ना assimilation और आपका accommodation जब उस knowledge के अंदर हम modify उसको कर देते है modify कैसे कर देते है जब हम उसमें तरकी की बजाए अंतर ज्यान पर भरोशा करते है यानि कि उसको modification हम करते तो आपकी accommodation आपकी style हो जाएगी ठीक है अच्छार मेरा question आप लोगों से इस question को बताना अगर मैं आपसे कहूँ कि जो बच्चा है वो खुले दिमाग से कोई चीज को से उस रहा है मैं आप लिख देता हूँ अगर बच्चा खुले दिमाग से किसी कोई सीज को सो चथा है में आपकी लरंडिंग स्टाइल है कोंची लर्णिंग इस्टाइल के अंदर यहाँ पर यह आ जाएगा जिसमें बच्चा को प्र पैर गुरूप के मादम से बच्चाइब रहा है comment box में इसका जल्दिस answer दीजे, क्या answer इसका हो जाएगा, ठीक है, तब तक में अगला question पढ़ता हूँ, comment box में इसका मुझे answer आ जाना चाहिए, अगला question आपके सामने दिया हुआ है, समावे सी सिक्सा है, यानि कि जो inclusive classroom होती है, inclusive education होती है, इसके संदर में निमलिकित में से कौ inclusion, ठीक है, inclusion में आपका दियावा की सिक्सा की नियमित जो आपकी धारा है, मुख्य धारा है, उसमें विकलांग बच्चों को सिक्सा परदान करने के दृष्टी को उनको लागू करने के लिए समावे से किया गया था, बताओ सही answer क्या हो जाएगा, किस के साथ आप लोग आ पर जा रहे हो, ठीक है, converging style हो जाएगी, यार, converging, खुले दिमाग से बच्चा सोच रहा है, peer group के माद्यम से बच्चा सीक रहा है, converging कैसे हो जाएगी, गदो, सही, सही, ओल लगाओ, दिमाग लगाओ, कौन सी style हो जाएगी, driver, driver, diverging हो जाएगी, ना, ना, कटवा दो मेरी क driver को उन सी style बता दी, तो आपके बिल्कुल ठीक आपने बता है, diverging आपकी style हो जाएगी, जो जाज अतर बच्चों ने सही बता है, diverging style हो जाएगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, अब इसका आप लोग बतिए, अदेको इस सब चीज में आपको explain कर चुका हो, conclusion क्या होता है, सम की inclusive classroom education है, जहापर सभी बत्चों को समान सिक्सा दी जाती है, बिना किसी बेदबाव के, तो कौन सा statement आपका सही हो जाएगा, जरा उसके बारे में आप लोग मुझे यहाँ पर बताईए, ठीक है, बताओ भई किस के साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, देखे, आप जो विखलांग बत्चे है, उसके मोजूद शिक्सा कारक्रम में विखलांग बत्चों की बागिदारी का वर्णन करने के लिए क्या गयाता है, ठीक है, जहापर हम बत्चों को इंटिग्रेट करके पढ़ा रहे, यानि जो, और यह क्या होगा भई, यह पिक्चर कैसे लिए यानि जो यहापर यह सामने बत्चे है, यह ग्रीन डोट वाले आपके सामने बत्चे है, और जो यहापर आपके आ सामने बत्चे दिव्यांग बत्चे है, इन सभी को यहापर सामने बत्चों के साथ इंटिग्रेट करके पढ़ाया जा रहा है, तो पहले के साथ हम लोग य तो दिल्ली मंच जाईए उनको मेल कर दीजे mail पर आपका ठीक हो जाएगा अगर मेल पर वो बोर्ड वाले आपका जवाब नहीं देते फिर आपको डेली जाना पड़ेगा पड़पड गंज के अंदर आपकी सीटेट की यूनिट है उफर थाड़ कलोर पर जाओगे गेट पर आपको एक परचा सा लिखा हुआ मिलेगा सायद अब आपका हटिगा हुआ अलग बात है उसमें कुछ आपके डोकुमेंट लिखे वे उनको लेकर चले जाना ठीक है मैं अगर मेरे पास होगा मैं आपको सेंड कर दूंगा अपने टेलिग्राम पर सचिन अकेडमी पर उन डोक परचन आपके सामने दिया हुआ है सेवगात्मक सिक्संड पदिती यानि यहाँ पर बात हो रही है आपके कोलेबरेटिव लर्णिंग मेथड की बात हो रही है और कोलेबरेटिव लर्णिंग मेथड क्या होता है यह आपका पोजिटीव होता है यह जारा कमेंड बोक्स में बता है ये ठीक है तो कोलेबरेटिव लेंडिंग मेथर्ड के संदर में निवलिकित में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है नेगिटिव आप से पूछा है सिक्सर्ण और सीखने की एक विदी जिसमें चातर और सिक्सक एक साथ मिलकर एक महतुन पर्सन का पता लगाते हैं य किसके साथ आप लोग जाओगे सही आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से इसका आप लोग आंसर बतिए क्या आंसर यहापर आपका सही हो जाएगा ठीक है पोजिटिव होता है पोजिटिव क्या होता है क्या पूछा था मैंने भी आप से मैं खुदी बूलिया मैंने आप से क्य नेगिटिव के बारे मां आपको अपना आंघीड है ठीक है चिक है बताव जल्दिसां सब्ताव किसके साथ यहां पर जारो दो नहीं के लट हो जाएंगे यहां पर दियावाय की टीचर और स्टुडेंट एक साथ मिलकर एक महत्मुन परसन का पता लगाते हैं और यह उसकारे पड़नाली वाता उनको संदर्बीत करता जिसमें टीचर एक सामान्य कारे में इंगेज होते जह तो हमारे आज पर उसकी जो महिलाए होती है वो पता लगाती है या कुछ इस प्रकार के पुरूस होते है जो इस प्रकार का पता लगाते कि देखे फलाने के गर में आज कौन सी सब जीवनी है क्या कलेश हो रहा है ठीक है इसलिए नहीं करा जाता ताकि आपस में एक दूसरे स कोलेब करके सीख सके सेग आतमक तरीक से यहाँ पर सीख सके ठीक है अगरा कुछन देखता सामने आपके स्क्रीन पर आगे नेक्स्ट कुछन आपको दियाओ आए यहाँ पर दियाओ आए कि मान्चिक छमताओं की यहाँ पर बात हो रही है तो मेंटल एबिलिटीज के संदर में निमली कितमें से किस प्रकार की बुद्धी सई धंग से मेल खाती है अच्छा बए बुद्धी के प्रकार दीएवे कौन-कौन सी बुद्धी है आपकी है linguistic intelligence है ठीक है यानि कि आपकी भास ही बुद्धी है इसमें दियाओ आए कि वेक्ति के लिए इस्तानिक जानकरी य यहाँ पर logical mathematics की बात दी हुए वेक्तियों को अमूर्त गर्णितिया संबंधों का उप्योग करने के अनुमती देता है यह भी बिल्कुल यहाँ ठीक बता दिया अगला दिया हुआ यहाँ आपके सामने इंटर पर्सनल intelligence की बात हुरी है वेक्तियों को दूसरों और स्वेम क की चिंद तंसील समझ की छमता सक्सम यह पर बनाता है यह और यहाँ पर गलत बना दिया दूसरे से क्या मतलब है यहाँ तो उसको खुद से मतलबोंन चीए तो यह पर कौन-K pinch बिल्के जो मेने बताया है उसके साह जा रहे है जो जिस बिल्की इसे गांसरों सभृश भाई के ठीक कर रहा है अपने हाथ को खड़ा कर दो ठीक है और जिसने गलत वताया जा उसके हाथ तोड़ दूँगा बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा ठीक है एक दो के जरम में इसके अंदर नाम पढ़ लो किसके अंदर आप लोग आपर जाओगे एक साथ जा रहे हो एक साथ ज फड़ूसा नहीं है क्या मैं घलत पढ़ा रहूं क्या ठीक है तुम्हें मुझसे ज़्याद हपता है क्या बताओ जल्दी से क्या आंसर से हो जाएगा बी बिल्कुल ठीक बताया दीपू मिश्राण ने ठीक है राज रानी ने सी बताया जे खान ने डी बताया बिल्कुल ठीक इनों ने बताया और यह जो बच्चे है इन बच्चों की इनकी दवा के इनके घरवाले वीडियो देख रहे हैं इनका जापड मारो दोती अरे गधो अगर कोई टीचर तुम्हें फसा आ रहा है इतना पढ़ाने समझाने के लेगी ना तार्की के गणिते बुद्ध्य ठीक है इसके अंदर में आपको फसा नहीं सकता था क्योंकि सीधा गणित का संबंद आ रहा था तो कैल्कुलेशन से संबंदी जिसके अंदर काम होता है यह आपकी मैथमेटिकल इंटेलिएंस वाले लोगों के अंदर होता है अक इसको फसादिया मुझे पताती है अगर मैं इस तरकार साफ से कोश्चन पूछूंगा शुरू में गलट ठीक कर दूँगा तो बच्चे फज जाएंगे ठीक है तो दूसरों की जो मनुवत दसा को दूसरों के मनुभाव को समझ जाता है वह कौन होता है टीचर इंटर परस कोशन है यह रहा नेक्स्ट कोशन अगर अपने आंसर पर आपको पूरा भरोसा है पूरे कायम है तो फिर उसके उपर बनाए रहना अगर सी वाला भी गलत देते तो कैदना जी आपने गलत दिया है अभी हम देख इसको चैलेंज कर देंगा आपके को ठीक है यह मैं जो अप के सामने दियावाए एक सिक्सक कक्सा के बहुतिक वातावर्ण यानिक उसके जो फिजिकल एनवारेमेंटे उसको बढ़ाने में निमली कितमे से कौन सी भूमी का निभाता है जो क्लासरूम की दिवार है उसके सोंदेर्य करण के लिए वो चातर को इंकरेज यानिकी प्रोस इसके ओपर ठीक है फस गयता आप ठीक मुझे भी बुद्धु बनाया आपने अरे आप तो बुद्धु हो बुद्धु बनाने की जरूता है बताओ जल्दी आन्सर बताओ किसके साथ जा रहो थड़का साथ जा रहो पक्का थड़का मतलब क्या है पहला और दूसरा चलो ठीक है चला जाता हो आपके साथ क्योंकि आपर क्लास्रूम का जो एन्वारमेंटर ना तो उसकी भूमिका खेबार में बात हो रही है तो वह संदरिय करने के लिए बच्चों को इंकरेज करो जैसे जब दिवाली का मोगा आता था ना जब हमी स्कूल के अंदर पढ़ते थे तो जब दिवाली आती थी तो पूरी क्लास्रूम को पूरे स्कूल को सजाय जाता था रंगोली बनाए जाती थी क्लास में ठीक हाला कि हम रंगोली नहीं बनाते थे लोड़ने लफाड़ों को ज़्यादे थे लिए लड़के भी तो बहुत अच्छे रंगोली बना सकती है और लड़कियों को टांगा नहीं जाता था कि चल तू लंबा साहत करके कुछ जालर वगरा से लगा दे तो इस प्रकार से यहापर बच्चों को करा जाता है दिवाली पर ऐसे किया जाता था बर हमारे स्कूल में तो जेंडर स्ट्योटाइप होता था और वहापर क्या काम ह होता था जो बच्चा जादे किलास को बढ़िया सजाता था उसको यहापर फेस्ट प्राइज मिलता था हमारा स्कूल ता लेकिन आज हम कभी भी अपने विनर नहीं बन पाए अपनी स्कूल के अंदर सोचो कि इतनी मतलब बेजती होने वाली बात है ठीक है अगला यहापर ह किलास सुरू होने से पहले सुनिश्चित करें कि किलास साफ रूम आपको इंट्रेस्ट अभी आएगा पढ़ने के अंदर जब साफ सुतरी क्लास हो जब आप लोगी स्टेट गवर्मेंट के स्कूल के अंदर जाओगे ना हालकि अभी आपको कुछ स्कूल के अंदर टाठ स्कूल के बात कर रहे हैं तो दोनों ठीक हो जाएंगे आपका पहला दूसरा दोनों ठीक हो जाएंगे और दीवाली पर किसने अपनी क्लास रूम को सजाय है जरा मुझे हाथ खढ़ा करके आप लोग आपर जल्दी से बता दो और किस-किस के साथ भेदवा हुआ है वह भी जरा हार खड़के आप लोग यहां पर बता दो ठीक है तो आप से पढ़ने पर ओफ-लाइन जैसा ही लगता है बिल्कुल ठीक बात है अगर ऐसा लगता तो समय लेना मेरा टीचिंग में ठीक है भई क्योंकि बच्चों को रियल कनेट कर गए पढ़ाना चीए ठीक है अगला के टीचर सेंटर एप्रोच की आपर बात हो रही है जिसमें क्या होता है स्टुडेंट होता है सिक्षक दुवारा निर्धारिश सीखने के उद्देश्यों को प्राप्त करता है अच्छा वही और सिक्साथी केंदरी दृष्टिकों यानि कि आपका लर्नर सेंटर बार हमारे आपर कुछ जैसे किलास को हम सजा रहेते हमारी लास्ट यर था तो हमने सोचा इस बार तो जीतना ही जीतना है पूरी मेहनत कर दे तो हम बहुत सारा समान लेकर आए ठीक है क्योंकि मुझे टीचर ने टोका नहीं कि वहीने क्या टोक न तो मैंटी स्कूल से निकल आप लोग यहाँ पर जा रहे हो इसको गलत क्यों माना टीचर सेंटर एप्रोच की बात हुरी है जिसमें सेंटर में को ने केंदर में को ने आपका टीचर केंदर में के आपके हम लोग बढ़ते है अगला क्या कहता है ठीक है कि और अगला आपके सामने दिया हुआ है नेक्स्ट कोस्ट आपके सामने आगया देखा होगा हमारा कोई न कोई एक ऐसा का हाथ होता है जिसको प्राइटी के रूप में लेते हैं जैसे अगर मैं अभी लिख रहा हूं तो मैं सीधा हाथ से लिखता हूं क्योंकि मैं राइट हूं अगर मैं इसको उल्टे हाथ से लिखूंगा ना तो मुझसे अपना नाम भी क्या हो जाएगा इस कांचा ठीक है तूटे हुए कार हैंडल के लिए उपयोग किया जाता है बस के हैंडल को पकड़ने के लिए उपयोग किया जाता है किसी की मदद करने के लिए द्यालूता का उपयोग किया जाता है किसी विशेश हाथ का उपयोग करने को प्रात्मिकता द अंदर मैं आपको बेवकूप बनायता पाच का जो आपका ये वाला मैंने आपको बता दिया कि जो आपकी special information होती है ये तो special understanding में आती है न तो ये तो आपकी गलत हो जाएगी ना मैं समझ लेता है तो दूसरा और थीसरा यहाप पर आपका ठीक है ठीक है यानि दी वाला यहापका ठीक है ठीक है आप लोग किसके साथ जा रहे थे इतनी जल्दी आप लोग वहां पर फस गए हम लोग किसके ओपर यह जो बुफूपर खेंड है मेरा कुष़न बुल्वा दिया पर बोला जाता है जो आपके मोटर स्किल से संबंदित होता है बेसिकल आपके फिजिगल डवलब्मेंट के अंदर ही आपका देखने को मिलता है ठीक है चलिए बहुत देख लेते हैं नेक्स्ट आपके सामने क्या दिया हुआ है नेक्स्ट आपके सामने question आगया question को ठीक है भई दूसरा उनका टेस्ट लेना है उसके लिए हमें परसंद पतर त्यार करना है और परिक्सा लेनी है ठीक है आप कौनची परिक्सा लेना पसंद करोगे समेटिव टेस्ट मास्टी टेस्ट डेगनुस्टिक टेस्ट या फिर आपके फॉर्मेटिव टेस्ट बता उस उसके अंदर जो आपके pattern के according जो question हैंगे बहुत सारे question exam के अंदर वही से आपको देखने को मिल जाएंगे जो मेरी CDP की last class होने वाली ही इस वाले CT8 वाली session के लिए जो आपका 21 जनवरी को है ठीक है उस class को भारी संक्या में आप लोग attend करना उसमें से बहुत सारे question आपको अत प्रवती यार एक बात देखो आप लोगे आपका टीचिंग लेंडी प्रोसेस के तुरान चलता है लेकिन यहाँ पर उसने टेस्ट ले लिया और जादे तर बच्चे उसके अंदर अपना फेल हो गए और फेल होने के बाद वो दुबारा से यहाँ पर परिक्सा की तैयारी कर रहा है लेने के लिए और परसन पत्र तैयार कर रहा है तो कौन सा पेपर लेगा फॉर्मोटी टेस्ट नो डाउट आपका बैस टेस्ट होता है टीचिंग लेंडिंग प्रोसेस के दोरान होता है इसको जासादा बढ़ावा देने चीए लेकिन वह डैगनोस्टिक क्या मतलब होता है जिसमें पहले क्या किया जाता है समस्य की पहचान की जाती है क्या की जाती है समस्य किया पर पहचान की जाती है तो टीचर क्या काम कर रहा है यार इतने बच्चे फेल के होगे उसकी क्या वजह है चले को टेस्ट लेकर देखता हूं उसमें चो कमी आएग को चेंज करना पड़ेगा उसके लिए पहले आप लोग डाइग्नोस करिए बच्चों को कहा समस्यारी है यागर खुद गंदर समस्यारी तो चीज को देखे और फिर उसको चारात्मक सिक्षण आप टेस्ट गाप कर डिदगानश्टी की साथ आप लोग आप चले जाना ठीक है चलिए आपका अगला देखते हैं मास्टी टेस्ट यार मास्टी थोड़ी कराने के लिए क coconut गर्गाई Bis तो फिर सबसे लास्ट में जाकर एक मास्ट्री टेस्स लेगा जिसमें बच्छों को master बना दे जैसे मैं आप लोगों के लिए मास्च्री टेस्ट लूगा आज डाइगनोस करने के बाद लास्ट में आपका C군 Скिंद्र बनाना है यहांनी निपुण बना रहा है जो कि CDP मामेरथन क्लास में मैं आपको बना रखा है ठीक है चलिए अगला कुश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट कुश्चन आ गया बावनात्मक विकारो यहाँ पर बात हो रही है आपके emotional disorder की बात हो रही है कोई कोन कोन यहाँ पर emotionally रूप से डवलप है हाथ खड़ा कर दो जरा ठीक है इमानदार इसे बता दो तो emotional disorder होते हैं उसके संदर में जो बच्पन का जो अवसाद है वो क्या होता है यानि जो चैल्यूड का आपका depression होता है वो क्या होता है बताओ emotional disorder के ऊपर यहाँ पर बात हो रही है कोई आदमी को अ मंदित विकारों में लंबे समय तक मित रहिंता और ठकान की भावना जैसे लक्षन दिखाए देते हैं दोराए जाने वाले या घुस्पैट करने वाले विचारों चवियों या अनुष्ठानिक वैवारों अनुष्ठानिक वैवारों से उत्पन चिनता होती है बताओ सही आंसर क्या हो जागा किसके साथ आप लोग आपर जा रहे हो ठीक है तर फोटो दिख रहा है एडमिट काड नहीं जन्नेट हुआ है इमेज पेंडिंग के वजह से लेकिन कनफर्मेशन पेज में इमेज रिमूट करने का ओप्शन नहीं दिख रहा है ठीक है यार अगर काड भी डाउनलोड नहीं है तो आप थोड़ा सा वेट कर लो अगर फिर भी आपका समधान नहीं होता तो दो दिन पहले आपका फाइनल एडमिट काड आ जाएगा उसमें सभी चीज आपको मिल जाएगे तो बेफी करिए कोई आपकी बड़ी समस्चा नहीं है उसके लिए आप लोंग वेटी करें वहाई तक आप लोग किस के साथ यहां पर जायों आप लोग फूर्थ के साथ जायों पहले कर and I was कर दिसोडर की लेकिन आपके अंदर कोई इस प्रकार का डिसोडर नहीं है ठीक है तो यह आपकी जो मनुद्वसा संबंदी जो विकार है उसमें लंबे समय तक मित्र हिंता की और ठकान की बावना जैसे इसके अंदर आपके लक्षन दिखाया जाते जो आपके बिल्कुल यहा आपन नजय डालते हैं नेक्स्ट कोशन आपके सामने क्या दिया हुआ है नेक्स्ट कोशन आपके सामने निमली कितमें से कौन सा अनुसासन हिंता का शिक्सक जनित कारण है यहापर आपका दिया वाए भीच्व दा फॉलोविंग इजा टीचर जनिटीड कोस ओफ इन डिसि जनित कारण है वह आपको बताना जल्दी सा आंसर आप लोग यहापर बताईए ठीक है जल्दी जल्दी बती आप लोग ठीक है तर मुझे बहुत डगल लग रहा है मैं पास हो जाए जैसे जैसे एक्जाम नजदी काता है डर लगता है टैंसन लगती है अभी मैंने आपके ले लिए हाड मोग टैस्ट ले दिया इसी आपको डल लग जाया लेकिन आप टैंचन मतलो जो आपका सेलेवसा जो पैटन है और जितनी चीज आपको मैंने पढ़ा रखिए ना उससे बाहर पेपन नहीं जाएगा अगर आपकी सीडिपी नहीं आएगी अगर दो चार अगर यह जोड़ा है मैंने को छोड़ दूत बस वरना 30 से 30 पूरे उसके अंदर आप लुग लाओगे ठीक है तो डल लगता जहता है कोई भी आप लड़ाई के अंदर जाओ किसी काम के लिए जाओ तो डल लगेगा मुझे दुनिया के अंदर हर कीसी को लगता ही है जिसको कम दल लग रहा है तो जाकर पेपर मत दो ठीक है मुझे क्या करना दना तुम्हारे डर से बेवकूप कहीं के मतलब मैं कह रहा हूँ अगर ऐसे उदासी ने कोई teacher मैं ऐसे नहीं बोला आपको ठीक है तो कभी मुझे बखना सुरू कर दो या उसका खराब teaching है अगर उसकी पूर teaching है तो यहाँ पर indiscipline को आपको यहाँ पर दरसा देगा ठीक है indiscipline का आपका अगला question देखते हैं साबने स्क्रीन पर आएगे next question कि प्रारंबिक वर्सों में स्तंगेनात्मक विकास चानी के cognitive development निमली कितमें से किस से काफी प्रभावित होता है emotional development से language development से creativity से या फिर आपके social development से बताओ यह आपके लगमेंट के जो आपके domain मैंने आपको बता चुका हूँ मुखेत आपके तील domain होता है physical आपका domain होता है और आपका social emotional आपका domain होता है ठीक है अब आपको बताना है कि जो आपका cognitive development होता है संग्यनात्म के विकास ठीक है दिमाग के विकास होता है किस से सबसे ज़्यादा परभावित होगा जड़ा उसके बारे में आप लोग यहापर ormat없 को सबसे sensitive आपकी stage वान आ जाता है जाता है उस प्राहरमिक बाल लएucता को सबसे sensitive आपकी स्टेजवाना जाता है चाहे लेंग्वेड डेवलप्मेंट की बात करें या सोचल डेवलप्मेंट की बात करें क्योंकि उस अवस्ता के अंदर बच्चा क्या करता है सारी चुजुका इमीटेशन को भी करता है अपनी फैमली से आसपास के मावल से तो अगर मैं परबावित होता है वह लेंग्वेड डेवलप्मेंट से होता है बासा से आपर परबावित होता है अंसर आपका सही हो जाएगा सीखने के कि सव नियामकं शिक्सण यानि यहापर बात हो रही है सेल्फ रेगुलेटरी लन्निंग की बात हो जो गो काम को रेगुलेट करने के लिए बच्चा जिस इसपीश का यूज़ करता है तो आपकी यह मैंने बताई थी प्राइवेट के अंदर बोल के करता है खुद से बात करता है इनरस्पीश के अंदर खुदी-खुद बोलता है और अपने काम को करता रहता है लेकिन यहाँ पर बात होगी या individual learning की बात होगी इतना हिंट आपको दे दिया अप तो आंसर सही बता दे ना बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा किसके साथ आप लोग यहाप पर जा रहे हो ठीक है हाँ बता ठीक है सराज बहुत गलत हो रहा है आत्तों गलत हो गई देखो या सिंपल चीव आता है सेल्फ रेगुलेटरी लर्निंग खुद को रेगुलेट करने के लिए जो लर्निंग कर रहा है तो खुद के लिए कर रहा है तो आपकी individual learning हो जाएगी आपकी विक्तिगत आप किस औरों के बीच नेतिक निन्य का अध्यन किया और नेतिक विकास के तीन परमुक इस्तर बताए या फिर आपका मोरलीटी ओफ कनमेंशनल रोल कनफरमीटी या फिर मोरलीटी ओफ सेल्फ एसेप्टिड मोरल आपके पिंसिपल्स बताओ सही आंचर क्या हो जाएगा किसके साथ आप लोग आपर जा रहे हो जल्दी से मांदारी से अपना आंचर आप लोग आपर मुझे बताइए और यह होग इसको ने रिकोर्ड बना दिये ठीक है बताओ वही किसके साथ आप लोग जाओगे कौन कौन चे लेवल है तीन लेवल बताए ते प्रिकरिक नमेंशन लेवल केंशनल लेवल और आपका पोस्ट कंवेंशनल लेवल पिरी तो आपको साफ दिख रहा है पर आपके साहां में और जो आपका morality और self-accepted moral principle जो आपका post conventional के अंदर आ जाएगा कि मैं समाज की नहीं सुनूँगा जो मुझे ठीक लगेगा मैं उसके सुनूँगा जो समाज के माली जो कानूने नियम कानूने तोड़ दूँगा मैं उसको ठीक है अगर वो मानवता के खिलाप है किसी समाज के आप है तो तीनों लेवल आपके हो जाएंगे पहला दूसरा तीसरा थर्ड़ आंसर यहां पर आपका ठीक हो जाएगा बढ़ते हैं next question क्यों अगला question सामने आपकी screen पर आगया यह रहा next question निमली कितमें से किसका लक्ष है बच्चे को यह बताना है कि क्या सही है और क्या आस आप लोग बती है और आपको अमेशा अपना attitude कैसा रखना positive attitude डल लगेगा कोई बात नी एक्जाम नजी दिखा रहा है कोई बात नी attitude positive बनाए रखना कि या मैं इस exam को पास कर सकता हो कर सकती हो क्योंकि मैंने अच्छी तयारी कर रखी है अच्छा content मुझे मिल गया है तो definitely अ ठीक है अब इसके साथ मत चले जाना मैं तो आपको attitude के बारे में हापर चीज बता रहा था ठीक है कि positive attitude आपको रखना है जैसे आपको मैं एक बात बता हूँ थोंडाइक ने जब अपने सीखने के नियम देते एक नियम के अंदर उन्होंने attitude से सम्मदित बात बताईती कि अ और क्या आगे का मत पड़ो बच्चों को यह बताना है क्या सही है तो creativity के अंदर हम क्या पढ़ा देंगे क्या सही है हमें नहीं देखना कि क्या सही है क्या गलत है बच्चों का जो कर रहा है जो अपने आप चीजों को construct कर रहा है जो अपने आप सोच विचार कर रहा है क्या होजागा display न हो जाएगा कि क्या चीज आप सही है ये बच्चों को बताना है क्या आज स्विक्रत है याँ गलत चीज है यह आपको नहीं करनी और क्या उन्हें क्लास के अनुसार वयवार करने के लिए motivate करती है थर्ड थर्ड आंसर के साथ आप लोग यहाँ पर चले जाना नेक्स्ट कोशन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया यह रहा आपके सामने अगला कोशन निमली कितमें से कौन से सब्द अनुप्रियोग कोशल यहाँ पर बात हो रही है आपकी application पर आपका अप्लिकेसन करता है चीजों को जो समझ लेता है तो एपलिकेसन की बात आ रही है अभी आप लोग जो किलास करो किलास के अंदर क्या काम करो जितना आपने चीजें सीखी जितनी समझ बनाई उसको यहाँ पर आप लोग application कर रहे हो उसको एप्लाइड यहाँ पर कर कर रहे हो टेस्ट देरो क्यार जो संदे मेराथन क्लास दीती हमने आद तक सीड़ी पढ़ी है कितना हमें आया कौन कौन सी चीज़ आई और कौन सी नहीं आई ठीक है तो यहाँ पर आप लोग application का यूज कर रहे हो आज की classroom के अंदर तो इसने पूछाए कि कौन से सब्द इ application के अंदर apply तो ऐसी हो जाएगा जो balloons टेक्स्टोनोमी थी जो उनके चेले चपाटे थे तो इस टेक्स्टोनोमी को revise कर दिया था ठीक है वो अलग topic है आगे के अंदर आप लोग पढ़ लेना demonstration होता है और उसके अलावा उदारन देना होता है निरिक्सन करना होता है यह सभी आपकी application skill के अंदर होता है आप लोग चीज़ों को apply करते हो अपने ज्यान को apply करो demonstrate करो कि सर यह होगा इसका ऐसा होगा यह भी हो सकता है उधारन भी आप लोग देरो निरिक्सन करो यह राज कितना मेरा score ठीक होगा तो सारी चीज़ आप लोग यह आपर करो पहला दूसरा तीसरा अंसरा आपका सही हो जाएगा अच्छा अभी तक कितना score आ है comment box में बताना अभी तक कितना है देखता हूं 30 नंबर तक आता है कितना आप लोगों का score बनेगा ठीक है अगला question देखते हैं सामने आपकी screen पर आ गया विकास सील बच्चों की आपर बात हो रही है ठीक इसका निमली कित में से कौन सा एक कारण नहीं है वह आपको बताना है negative पूछा है hand-eye coordination की बात हो रही है acquisition of knowledge की बात हो रही है rationalization of child views की बात हो रही है या memory यानिकि उनकी इस्मृत्ति की बात हो रही है बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा ठीक है अभी मन्यू कुमार आज बहुत गलत हो रहा है सर यार मैंने आज difficult language आपको दिये जो को सीटेट के आपके प्रिविशर के question है मैंने खूब आपको discuss करा दिये मैंने कहाता कि जैसे मैं पढ़ाता हो मेरा पढ़ाने का तरीका होता है जैसे exam आता है तो मैं पहले बिल्कुल basic से सुरू कराते कराते आपका moderate पर आता हो और moderate पर आते एक्जाम के last में सिर्फ आपको hard चीजे देखने को मिलेगी अब असान देखने को आपको नहीं मिलेगी ठीक है तो यह मेरा तरीका यही रहता है वाई क्योंकि अब मैं आपको कोई असान चीजे नहीं बता सकता कि लड़्डू से question दे दू आप उनको देखो ठीक करो खुस हो जाओ और वाह आज तो 30 में से 30 आगे मज आ गया पता चला पेपर में moderate question आगे hard हो गए आपकी लुटिया डूब जाए तो भाई मैं तो अब लाश्ट में hard ही पढ़ाता हूँ ठीक है बताओ क्या answer आपका सही हो जाएगा developing child के according क्या answer च्कार पर ठीक है तो बट्चा जैसा कर मैं बात करता है भी मैं जो लिख रहा हूं तो हैंडाई कोडिनेशन है मेरा आखों का और मेरा जो हाथ उसका ताल में आपर और बच्चा क्या आ ऐता है जो सुरुआति रस्ता होती है निजो विकास ही लगर हम बच्चे की बात करें तो ये तो उसका कारण होता है, वो अपने ज्ञान को acquire भी हापर करता है, knowledge को acquire करता है, for example, जो बच्चे की मातरवासा होती है, तो बच्चा उसको अधिकरन कर लेता है, आपर memory भी हापर उसका important factor होता है, क्योंकि विकासील बच्चों की अगर मैं बात करो, तो 6 साल के बच्च के विचारों का युक्तिकरन आपकी विकासील बच्चों के लिए नहीं होगा, यह आपका negative answer, यही आपका सही हो जाएगा, अगला question देखते हैं सामने आपकी screen पर अगला question है, चलो, यह तो आपका normal सा question है, इसको बताओ क्या होगा, एक सरंचना आप में कक्सागी आपर बा आपके CTAT में language का है, अगर आपने language को पकड़ लिया, पूरे 30 में से 30 आप लोग लेकर आ जाओगे CDP के अंदर, या दूसर सब्जेक की pedagogy के अंदर भी, language का खेला, वहना syllabus और topic यही आप क्या ने, button question को मैंने तयार कराया, कुछ मैंने इस बार बच्चों के लिए कुछ अ अध्यापक द्वारा कौन सी गति वीडियो को प्रोसाइथ किया जाता है, एक्सपरिमेंट को यानी परियोग को, प्रोजेक्ट वर को यानी परियोजनाकार्य को, फिल्ट्रिप को, या फिर वीज्वल को यानी दरश्य को, या क्लाज discussion को, अब यह जितनी भी option है, यह इस परियोजनात में ख्लास्रूम ठीक है, यहापर बात हो रही है, यहापर बच्छा अपने ग्यान का निर्मान खुद से करता है, ठीक है, जो टीचर होता है, बच्चे को सुईदा देता है, बच्चा खोजविन के माददम से अपना बच्चा चीज़ों सीखता है, इतने भी चीज़ें आपके सामने दीए है न, या डिस्कवरी मेथड या डिस्कवरी लेंडिंग आ जाता, तो वो भी इसके अंदर आपका काउंट हो जाता, कोलेबरेटी, कोपरेटी हो जाता, तो वो भी इसके अंदर आपका हो जाता, यह सभी वो आपके मेथड है, गति प्रभावी नहीं बना पाएगा तथा अधिगम यानि लर्णिंग के लिए उप्युक्त भी नहीं होगा बता वही कौन सा नहीं होगा अध्यापक बच्चों को समझने वाला तथा उनके साथ मित्रवत व्यवार करने वाला अच्छा जी शिक्षण अधिगम सामगरी ठीक है कमरे में परकास तता हुआया का आउगंद का उप्यूक्त रूपसे नहीं है बता कौन सा आपका दिगम के लिए उप्यूक्त नहीं होगा नेगिटिव उन enacted के आकटिव का भाय आन्शाण आपको elected you तीके वाई सर्पी Simpson बताई यह मैंने दोनों पेपर भर दिआ क्या मुझे दोनों पेपर देने होंगे क्या तो दोनों पेपर दे सकते हो लेकिन आपका वैलिड नहीं नहीं है क्यीrig along का डिसिजन आया तक अगस्थ केßeं न है तो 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 बहुए कि are वाले कोड़े वाले cur be, आपको निकाल देगा है ठीक है चलो बैद किसके साथ आप लोग यहाप पर जा रहे हो आप लोग जा रहे हो यहाप पर फोर्थ के साथ कमरे में परकास तता हवा का आउगमन उप्युक्त रूप से नहीं है तो यह आपका नेगिटिव है ठीक है देखो सिंबल सी देखो करेऊ घये है रात रात तक जगए त Đây यह बिध्याट बच्क के साथ क्ने पड़ए गए अगर टीचर बछो के साथ फ्रेंड्ली बेहिवेवियर नहीं करेगा तो बच्चा खुल कर अपनी बातं बता पाईगगा इसलिए trazoda को मितरता पूर्न करना चैंबैर वेवार करना चींट और वैसा वयवार नहीं करना चींट कि बच्चा आपसे और बहे है जाथ कर ठीक है वहाला व्याजनीत ताकि बच्चा आपने विचार को exercise आपके लिए बत्चों को गुर्मेंट की ट्रेनिंग हुई थी तो मैं बच्चों के लिए गया कुछ दिन के साथ उनके साथ गुला मिला मेरे कंदे पर हात रखते थे ठीक है चोटे चोटे हाथ गंदी भी रहते थे तो मित्रवत व्यवार करने वाला होने चीए यहाँ पर अधिगम सामगरी उप्युक्त इस्तान पर रखी होनी चीए परचूर मातरम होने चीए हालकि गुर्मेंट पुर्वाइड कराती है किताब वगरा अड्रेस वगरा आपका ठीक हो जागा ध्यान अकले ना आपके घर के अंदर अगर बच्चे हो या आपके स्कूल के अंदर अगर कोई बच्चे मिले तो फ्रेंडली बिहविर आपको रखना पड़ागा आज आर में आपको किससा बताओ आज मेरे तेजी और किट्टो चले गए अपने घर चले गए वापिस इतना बुरी तरीके से वह रोए खूब मतलब आखों से आशू आखे मेरी भी आख आशू आखे ठीक है तो मतलब देखो हम लोग उनसे अगर बच्चों से इतना प्यार करेंगे वोल्टा हम से ज़्यादा प्यार करेंगे तो बहुत खूब मेरे से गले रहा करो और जब जोब मिल जाएगी तब भी यही वहवार आपको करना है ठीक है अगला देखते हैं तब से मुझे याद आ रही है उन दोनों की मेरा घर में मन नहीं लग रहा है जैसा घर खाने को आ रहा है घर के अंदर कुछ है ही नहीं ठीक है क्या करें भई अगला आपके सामने दियावा है कि किसी भासा के बोलने वालों की क्या भूमिकाय होती है क्या ग्रामर यानि व्याकन तता सब्द को उस तैयार करने में भासा विदो की मदद करते है या वे अभ्यास तता परचार से किसी भासा का आधार बनाते है या फिर वे केवल बोलने पर ध्यान देते हैं ना कि लिखने पर देते हैं बता उसरा अंसर क्या हो जाएगा किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो जल्दी आंसर बती है ठीक है तर मेरा admit card paper 1 आया ही नहीं है tension मतलीजिए आपका admit card आ जाएगा जो final admit card है दो दिन पहले आएगा ठीक है तो tension मतलीजिए वो आपके board का काम है उसमें आपको घवरानी की ज़रूत नहीं है ठीक है बताओ भई कौन सा आपकी भूमिका होती है जरह उसके बारे में आप लोगा answer सही बताओ आप लोग अलग-अलग के साथ यहाँ पर जा रहे हो देखें simple से एक बात बताओ अगर यहाँ पर किसी की बोलने वाले की बात यहाँ पर कही जा रही है तो बही जो आपकी grammar होती है सब्दकोस तयार होते है उसमें भासा वीदों की help करता है जैसा आप लोग भासा वीद पढ़ते हो कि यहाँ आप बच्चो का इसके साथ ठर्ड के साथ जा रहा है ठीक है ठीक है बही सिर्ड 27 Ten आवे eleven एग जालत्यार चालत्यार और just the book लोगों की लास कतम भील जाएगा ना तब भी ऐसी होता है जिब तो आप लोग अपने एक्जाम देने जाते हो कि वह हमारा और आखर आपका सफर यहीं खतम होता है क्योंकि दो किलास के बाद हमारा सफर खतम हो जाएगा ठीक है तो आपको देखना फील हो गाई वाली बात मुझे तो फील होती है आपको भी जुरूर फील होगा एक observation के, note बनाने के, person करने के, फिर Rx बनाने के, drawing बनाने के बति यह kahe 있어 क्या हो जाएगा किस के साथ आप लोग यहापर जा रहे हो सही से अपने answer को जल्दी से बताइए है बिल्कुल बिल्कुल बताऊ सही अंसर आपका क्या हो जागा अच्छा देखो यहां पर बात हुरी है आपके demonstration method की बात हुरी है परदसन विद्धी की बात हुरी है जो कि मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ आपको demonstration के रूप में सामने question आ रहे हैं सामने माली जो मैंने कु ठीक है यह सब आपके child-centered method होते हैं वह जाद आपको apply करने यह demonstration method हो गया lecture method हो गया यह आपके शिक्षक के इंदरिति विद्या होती है यह नहीं करना बाल के इंदरिति विद्यों का यूज आपको करना होता है ठीक है तो demonstration method के अंदर किस चीज के देता है observation के आप लोग यहा question भी करो यहापर ठीक है और कुछ यहापर drawing भी करो मालीजे इसी के आपको drawing करने होगी लेकिन वह आप लोग नहीं कर रहे होंगे आप लोग सीधा स्कीन सोठ ले ले तो सोठ में काम चला ले तो तो सभी answer आपके सभी सही हो जाएंगे पहला answer यहापर आपका सही हो जाएग comprehensive evolution के आपर बात हो रही है ठीक है तो science में CC के अनुसार कम से कम कुछ रचनात्मक मुल्यांकन का आदार निमलिकित में से कौन सा होना चाहिए क्या यहापर writing इसके लियानिकि लेखन कोसल होना चाहिए समूओं में परियोजनाकार यानिकि प्रोजेक्ट वर्क होना चाहिए स आपके मेथड ऐसे है जो आपके कही सारे रचनात्मक है लेकिन आपको सबसे बैस चिसके अंदर बताना है क्या अंसरा आपका सही हो जाएगा ठीक है तर पसी न उतार दिया आज आपने कौन सा बदला ले रहे हैं जितेंदर सिंग क्यों भई सोरब का डायलोग क्यों निका ठीक है तो टेंशन मतले लेकिन अगर आप लोग ने चीजे समझ ली तो आज भी आप लोग राम से 20 पलस लेकर आजाओगे इतना में आपको वरोसा दिलाता हो ठीक है बताओ किसके साथ यार यहाँ पर बात हुरी है किसकी सीजी के कोडिंग यहाँ पर बात हुरी है साइंस साइंस के अंदर विज्ञान के अंदर हम लोग क्या काम करते हैं आपको पता यह जिसमों बच्चे का सैक्सिक मुल्यांकन क्या जाता है सिंपल सी अगर साइंस के अंदर एक तरम आपको दिख जाए एक्सपरिमेंट परियोग तो वह सभी को खतम कर देगी ठीक है और उसका अगर हमें बच्चों को एक लैबोरेटरिक अंदर उसको चीजे सिका रहे है साइंस सिका रहे है तो कौन सा मैथड सबसे अप्रूबेट आपका हो जाएगा इंडेक्टिव मेथड डिडेक्टिव मेथड प्लेवे मेथड या आपके सारी मेथड बताओ कमेंड बोक्स में क सामने आ गया सामनिकरत विचार यानिक आपके जनरलाइज व्यू की बात यहापर हो रही है तता विसेशता है जो एक पुरुष तता महिला में होनी चाहिए निवनि में से क्या क्या लाई जाती है क्या जेंडर रोल होता है अच्छा मुझे बताओ जेंडर रोल किस टाइब की बात हो रही है बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा इसके अकोडिंग सही आंसर या पर आप लोग बताए ठीक है डिड़क्टिव मेथड ठीक है वही देखर जैसे साइंस की बात आ रही है तो साइंस के इंदर में लोग क्या काम करते है रूल पर अधारीत रहता है ठीक है तो science आगया mathematics आगया तो deductive method बिल्कुल ठीक आप लोग ने बताए ठीक है किसके साथ आप लोग आपर जारो बताई जल्दी सांचा देखो यार चिंपल से बात है यहाँ पर आपके कुछ ऐसी विशेज था है कुछ आपके ऐसे जनलाइज व्यू है जो एक पुरुस तता महिला में होनी चाहिए कौन से महिला पुरुस में सामन्य करत विचार होने चा है पुरुस महिला जो होती है नाजुक होती है महिला ही जो होती है और बता दो महिला के बार में मैं बता दूंगा तो फिर महिला चीवड़ी जाती है ठीक है तो इस प्रकार से जो समाज द्वारा जो आपकी विशेज ताई है कुछ इस प्रकार के आपके विचार है जो पर वचाने उसको माना जाता है ठीक है चलिए बढ़े देखते नेक्स्ट कोस्टन आपके सामने स्क्रिण पडा गया यह रहा नेक्स्ट कोस्टन आपके सामने दिया हुआ कि निमली की तमें से किस प्रकार का अनुसासन सत्तावादी अनुसासन के खिलाप उन व्यक्तियों जिने इससे बच्पन से सहना पड़ाया के विरोध के रूप में विक्सित हुआ है दो यहापर किसकी बात हो रही है यहापके ऑथरी टेरियन की आपर बात हो रही है और यह परवरिस के तरीके है चार मैंने परवरिस के आपको तरीके बतायते है जिसमें आपने बताता है सर हमारी भी फैमिली ऐसे होती है जो हमने बोल दिया वही करोगे जहापर बोल दिया उससे साधी करोंगे जो कोर्स बोल दिया वो करेंगे ठेला लगाना ठेला लगाओगे त दबाने का मतलब यह नहीं है विचारों में दबा दिया ठीक है तो आपको बताना है कि कौन आपकी सत्तावादी अनुसासन के खिलाव विक्ति है जिने बच्पंद से सैना पड़ा है इसके विरोध के रूप में विक्स आपका विक्सित वा मोटिवेशनल डेमोक्रेटिंग उत्री टेरियन यह तो हुआ यह आपका पर मेंशी ओ जाएगा फौर्ट आंसर यहापर आपका सही हो जाएगा ठीक है अप पर मीश्य क्यों होआ इसे करेंगे हमारे साथ तो हमारे आरे घरवाले ने बहुत वो दिया है हमारी साथ यहां पर करवादी मेरी पूरी जिंदग खराब कर दी मैं तो जब बड़ा हो जाओंगा या जो मेरे बच्चे होंगे मैं तो उन्हें आजादी दूंगा आजादी दूंगी कि बेटा जो मन मारा वो काम कर लो और सब चीज का ध्यान नक्खूंगा कि कैसे पढ़ रहे क्या पढ़ तो परमिसी वह आपकी टाइब हो ज घूलन करता है बताओ हैरीडिटी को सबसे बढ़िया तरीक से कौन यहाप डिस्कराइब करता है जो है डी दिटी होती आपका क्या हो जाएगा ठीक है तर कैसे कुछन लाई यो क्यों बजा नहीं आ रहा है क्वेश्चन के अंदर सारे तो आपके सेलिवस के कोडिंग है पैटन क्या कोडिंग कुश्चन है वाल लेंग्वेज्टी को सब्सक्राइब की ठीक है बताओ सभी अलग-अलग आंसर आप लोगों का रहा है देखें अगर आप लोग इसकेंदर सेकंड ओप्षन देखोगे यह इस बात को तैय करता है कि हम कहा तक जा सकते हैं अगर मैं डेवलफ्मेंट की बात करूं तो डेवलफ्मेंट मैंने आपको बता है है और एंवारमेंट दोनों की परस्पर कि दियाओं का पर नाम होता है तो इसके अंदर आपके जो हैरीडीटी है वो यह निर्दारित करते कि कोई बच्चा कहा तक जा सकता है मंगाली जयो कोई Kis के पिताजी लंबी हाइट वाले है ठीक है तो बच्चा भी लंबी हाइट वाला हो सकता है लेकिन सास साथ में उसके होगी इस बात को प्रदिय करते हैं कि वच्चा कहा तक जा सकता है यायनि हम कहा तक जा सकते हैं विकलांग बच्चों की आपर बात हो रही है उनको नियमित कक्सा में शिक्सित करने बच्चों के खिलाब जो आपके कैसे बच्चे विखलांग बच्च यह कहां से पढ़ेंगे यह तो कुछ और काम में लगा दो इनके लिए तो कुछ यह ऐसा क्यों हो रहा है स्वेता सिंग नहीं पेड़ तो ओपन हो रहा है अगर आपको कुछ प्रोब्लम प्रोब्लम आ रही है तो एप्लिकेशन ओवर्ट सफ नमबर दिया है उसको डाल दीजे साध आपने लोग आउट कर दिया होगा या कुछ क्या होगा तो टीम उसको सोल करा देगा ठीक है क्योंकि लास्ट का टाइम है अच्छे तरीके से जो पेड़ी क्लास के अंदर जितने सब्सक्राइट दे रखें कंटेंट दे रखें उसको पढ़िए ठीक है तो टीम को मैंसे डाल दीजे वर्टसप नमबर जो आपको दिया रखना और विकलांग बच्चों के साथ हमें कोई सिंपती नहीं रखनी मैंने क्या बता हुआ है उनके साथ हमें इंपती रखनी है सानुभूती नहीं रखनी तदानुभूती या समानुभूती हमको बच्चों के साथ रखनी है ठीक है और नेगिटिव नहीं पोजिटिव प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् लो वीजन से यानि कि कम दृष्टी से से या फिर आपकी एंपूटेशन से बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा लोको मोटर डिसेबलीटी के बारे में सही आंसर के साथ आप लोग यहाँ पर जाईए ठीक है बताओ वही और कोशन का लेवल कैसा लगा आज आपको मज़ा है ऐस भी हार्ड पेपर देदे तो उसको अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी ठीक है तो इसके बाद एक और मेरा लास्ट किलास होगी मेरी सीडिपी की जिसके अंदर मैं सिर्फ आपके वह इंपोटेंट कुशन रखोंगा जो एक्जाम में बहुत सारे आनी आने उस वाली किलास स वह मेरी लास्ट किलास होगी ठीक है तो उसके अंदर जरूर राना और अपने एकजाम में काफी कोश्चन मिलेंगे ठीक है शी के साथ जा रहे हो सेरीवल पाल्ची अरे गदो लोको मोटर डिसेबलिटी आपके किस से जुड़ी होती है आपके सरीर से जुड़ी रहती है ज में करपाथ अपनी प्रकार से नहीं कर परता अपनी फिजीकल एक्टी को से प्रकार से नहीं कर पाथ लेकिन अगर आप लोग यहां पर देखोगे फोर्श के साथ चले जाना ठीक है किस के साथ फोर्ज के साथ आप लोग आप चले जाना ठीक है चलिए भाई ये पेपर टू में ऐसे कुश्चन ही पूछता पेपर बनों चाहिए पेपर टू दोनों का सले बस आपका से में अभी तक आप क्यों नहीं समझ रहे यह कुछ बच्चे ऐसे चलिए जर लार्षट के टाइम में पढ़ने आते है तो देखें जो बच्चे पहले से पढ़े उनको तो देखो कितनी साथ रहे आप सिर्फ लाक्री टाइम में आते है आप लोग ने मेरी मेराथन देखिना पास हो जाओग आप लोग लेकिन पास होना मकस्द ने इसके बा हो यानि कि बात होरी आपके individual differences की बात हो रही है इसका क्या च्छेतर है क्या पर आपके लिंग बेध तया दिक ए कि इसके साथ भी आप लोग जा रहे हो डीडी के साध् Быla की क्या ओनलो हफ रई ऑब्धूट ढबो DO जेंड तो इस प्रकार का बोड़ी का इस्टक्चर सभी का लग अलग है जैसे मेरा बोड़ी का इस्टक्चर आपका कैसा है अभी तो मेरा लग है आप में से मेरी मेंटली जो प्याइब अच्छी मेंटली जो आपको दर साथा है डेवलमेंट को दर साता है तो हर प्रकार सब्सक्राइब खोर्श के अटर्ट के कि रिखाया आप लोग देखरे ना हमारे हाथ की रेखाय से निसक्ति पूरी दुनिया के अंदर तो धेको कितना इंडिवीजल पाए जाता है तो all of the above होंगे और जो मैंने आपको बताए वो भी सभी हो जाएंगे और अगला question सामने स्क्रीन पर आगया यह रहा next question question दिया है आपके सामने की सिक्सर अधिगम परिक्रिया यानि बात हो रही है आपके teaching teacher centered आप रहे प्रोच उसमें बच्चे एक्टिव है यह फिर आपकी सरविचनात्मक सिक्सर नदिगम है उसमें विद्यार्ति को निस्क्रिय सिक्सार्ति माना जाता है तथा अध्याबक विद्यार्तों दुवारा ग्या निर्मान की परिग्रिया को सुगम में आपर बनाता है यह बिल्कुल ठीक आपका हो जाएगा बताओ कोन कोन मेरी इस बास से सहमत है जो इस बात को याप ठीक करेंगे तो बहुत यापर गिफ्टीड बच्चे में उनको यापर मानूंगा ठीक है बताओ यापर सही क्या हो जाएगा जोमारे टीचिंग लेंडिंग प्रोसेस के द अब इसकरफिड नहीं होती होती होते करिया और जो बच्रेश घ्रति में आपको बद नार्त को डिखेंग को जो कि हमारा चल्ला है Constructivist learning में आपको करा रहा हूँ इसमें विद्धार्थित को निश्क्रे चिक्सार्थि माना जाता है क्या मैं आपको पैसिव मानना हूँ अगर बच्चा लेंग्वेज आपको अच्छे लगी वह भी कमेंड बोक्स आप लोग बताना ठीक है क्योंकि लास्ट में मैं कुछ ऐसे तरीके लाता रहता हूँ ऐसे मैं तर्स लाते रहता हूँ ताकि आप लोगों का दिमाग खुले आपको पता चलेगी यार सिंपल साधे को नहीं करने अ उस परिक्रिया को संदर्बीत करता है जिसके मादधम से एक बढ़ता हुआ बच्चा अपने साथियों से सामाजी का आचरण में में महतपून सबक सीखता है यह D है कि पूर व्यवार पैटर्न को हटाने और किसी जीवन में संक्रमन के हिस्से के रूप में नए लोगों को स्विकार करने की परिग्रिया को संदर्वित कता बताओ प्राइमरी सोसलाइजेसन के भार में क्या यहाँ पर आपका ठीक दिया हुआ है ठीक है बताओ वैसे य रिकोर्ड है पूरे देज भरिकंद तो सबसादा आप लोग इने अपने सचिन सरका बनवाया हुआ है अभी हमारा एक लाग 2,000 हुआ था इससे पहले मेरा था में नई स्ते तरह जार भी हमारा हुआ उससे पहले पच्पन हजार हमारा हुआ था तो सारे रिकोर्ड आपके अपने सचिन सरके पास है आपर रखे हुए ठीक है तो यह थैंक्यू बहुत आप लोगों का इतना रिकोर्ड आपने बना दिया ठीक है किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हैं थर्ड और सेकिंड या थर्ड क्या है पहले थर्ड देखते हैं उस परिक्रिया को यहां पर अपने सात्यों सामाज्यका अच्ण में थ्रुदी सिकता है अगर आप लोग से कंगों को अपने प्रात्मी के सुरुवाति वरसों में जो सीसु कैस सामाजिकन को सीज़ेः इसको संदरविध करता राइट आंसर यहां पर आपका बी सय हो जाएगा और फ्रेंट्स या आपका जो हाड मोग टेस्ट था जो आज मैंने आप लोगों के लिए लिया तो इमानदरी से मुझे अपना स्कोर बता दो इमानदरी से बताना क्योंकि यह आपने इमानदारी से बताया तो मुझे feedback मिल जाया कि आपकी त्यारी ठीक हो रखी है या अभी भी आप लोग नहीं नहीं चीज़े पढ़ने पा रहे हो या भी नय नय पढ़ना आप लोगों ने शुरू कराया बताओ भाई इमानदारी से आप लोगों का कितना स्कोरव भाय ठीक है वन मिलियान होगा स्सक्धी दि फिर से वन मिलियन तो नहीं हो भाएगा भाई ठीक है थी वान बिलियें तक हाँ आपने पांचा गंटें के अंदर यु बान highlighting लोगो ना उसको जरूर देख लिया था लेब अपने तुमांदारी सकना इसको रुबत है किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहो है आप लोग वहां पर जा रहे हो अलग अलग के साथ ठीक है रोशन कुमार के सतरे है जनता गेमर के 19 जनता गेमर यह कैसा नाम है वह आपका रगुवीर के 20 है महीन परिविन के 23 है एसपी तिरपाटी के आपके 20 है काश्मा दूबे के आपके 27 है वेरी गुड़ आपके स्कोर अच्छा है ऐसे कॉस्चन में ठीक है और पेड कोर्स में लैप्टॉप में डाउन्लोड का ओप्शन कैसा आएगा भाई आप टीम को मैसेज कर देना वह आपको पूरी परिक्रिया पता देगी ठीक है और उसके लावा भाई मैंने पूरा टैम नहीं किया करो भाई बोभी यादव के आपके 24 है कुमारी सोम्या के आपके 22 है अंबुज पास्वान के 22 है विकास कुमार 21 है मुहम्मद नवाज खान 16 नंबर है ठीक है निक्कु मिश्रा के चोद है दिगेश क कुमार 19 है नहा 21 है संतोष कुमार 25 है मिश्टर सत्यम आपके 25 है डोक्टर अनुस सिंग आपके 24 है हिमांची चोदरी आपके 27 है ठीक है और आपके कागे माही गुजर आपके 20 है सैनाज परविन 25 है इसको और अगर मैं देख रहा हूं आप लोगों का अगर मैं एक मोटा मो कि आपके 20 के प्लस है कुछ 20 के नीचे ठीक है तो मैं इसको ठीक मान सकता हूं क्योंकि आज आपका हाड मोग टेस्ट था चलो भई आज आपकी क्लास यही खता में होती है कल हम लोग मिलेंगे 8 बजे किसी और मोग टेस्ट के साथ और मोग टेस्ट आपका हाड़ ही रहेगा असान बिल्कुल नहीं रहनेगा तो कल हम लोग मिलेंगे 8 बजे और तब तक आप लोग मेरी CDP के मामेरतिन क्लास और जो मेरी language के मामेरतिन क्लास है जैसे मान लीजे पहली हिंदी की है उसको देख लेना उसको जरूर देख लेना और हम मिलेंगे कल आप लोग उसे 8 बजे तब तक पढ़ते रही है ध्यान के डिमोटिवेट बिल्कुल मत होना कि अमारा आज इसको कमाया क्योंकि मैंने बहुत चार्टकर कोश्चन लिए हार्ड कोश्चन लिए ताकि आप लोगों को थोड़ा एक लेवल के कोश्चन दे सकूँ ठीक है बाकि बेफिकर रही है झाल